आज मैं आपके लिए फिर से लेकर आई हूँ गेहूँ के आटे और आलू के नाश्ते की एक नई recipe. ये खाने में बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है और इसे आप हल्की फुल्की भूख में चाय के साथ सुबह शाम एंजॉय कर सकते हैं। चलिए तो बनाते हैं इस recipe को। तो इसके लिए मैंने एक मिक्सी का जार ले लिया है और उसमें आठ से दस पालक के पत्ते डाल दिए हैं। एक चम्मच के करीब ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल इसलिए ऐड करा है जिससे पालक के पत्तों का कलर जो है बिल्कुल भी चेंज ना हो। और कुछ आइस क्यूब डाल करके इसकी प्यूरी बना करके तैयार कर ली है। अब एक बर्तन में हम प्यूरी को निकाल देंगे और उसमें एक चम्मच के करीब ऑरिगेनो ऐड किया है। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ऐड करें और एक कटोरी मैंने इसमें गेहूँ के आटे का यूज़ किया है। अब इन सब चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिला लेंगे और इसका एक डो लगा करके तैयार कर लेंगे। जैसे हम पूरी बनाने के लिए डो लगाते हैं, परफेक्ट वैसा ही डो लगाना है। चलिए अब डो को रेस्ट के लिए रख देते हैं। अब मैंने एक अलग बर्तन ले लिया है, तो इसमें मैंने ग्रेट किया हुआ आलू ऐड कर दिया है। चार साइज़, चार बड़े साइज़ के आलू ले लिए हैं। एक बड़े साइज़ का प्याज लिया था, उसको बारीक बारीक काट लिया है, वो ऐड कर दिया है। चार हरी मिर्च को बारीक बारीक काट करके डाल दिया है। एक चम्मच के करीब जीरे का पाउडर लिया है और एक बड़ा चम्मच इसमें धनिया का पाउडर ऐड कर दिया है। मिर्च आप अपने स्वाद अनुसार ऐड करें और नमक भी आप अपने स्वाद अनुसार ही ऐड कर दें। आधी छोटी चम्मच के करीब साबुत जीरा ऐड कर दिया है। अब बारीक कटा हुआ धनिया डाल करके इन सब चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर ये हमारा जो आलू का मसाला बन करके तैयार हो गया है। चलिए अब इसे भी रखते हैं साइड में। अब जो हमने डो लगा करके तैयार किया था ना, उस डो को हम दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे। और जैसे हम रोटी बनाने के लिए बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से हम इसकी एक रोटी बना करके तैयार कर लेंगे। लेकिन जो हम रोटी बनाते हैं उसे हम थोड़ा पतला बनाते हैं, इसको हम थोड़ा सा थिक रखेंगे। तो यहाँ पर देखिए ये बिल्कुल इस तरीके का हमें इसे बेल करके तैयार कर लेना है। अब क्या करेंगे हम, इस रोटी पर एक चम्मच के करीब चिल्ली फ्लेक्स लेंगे और चारों तरफ इसको फैला देंगे। और इसी तरीके से हम जो सफ़ेद वाले तिल होते हैं ना, वो लेने हैं एक चम्मच और चारों तरफ इसको अच्छे तरीके से फैला देना है। अब बेलन की सहायता से इसे हम प्रेस करेंगे और जैसे हम रोटी बेलते हैं उस तरीके से बेलेंगे तो ये अपने आप ही सेट हो जाएँगे, बिल्कुल भी नहीं हटेंगे। इस तरीके से हमें बेल करके तैयार कर लेना है। अब इसको हम पलट देंगे। पलटने के बाद मैंने यहाँ पर एक चम्मच के करीब ही टमाटो सॉस ली है और इस रोटी पर लगा करके चारों तरफ फैला दिया है। आपके पास टमाटो सॉस ना हो तो आप शेजवान सॉस जो होती है उसका भी यूज़ कर सकते हैं या फिर स्किप भी कर सकते हैं दोनों चीज़ों को। अब जो हमने आलू का जो मसाला तैयार किया था उसको हम रोटी पर रख के चारों तरफ फैला देंगे। आलू के जो मसाले की हम लेयर लगाएंगे ना, उसे हमें थोड़ा पतला ही रखना है, वरना जब इसको फोल्ड करेंगे ना तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। तो यहाँ पर इस तरीके से आलू के मसाले को फैलाकर बहुत ही हल्के हाथों से इसको दबाते हुए पूरे रोल को हम बना करके तैयार करेंगे और इस तरीके से ही इसे हम धीरे-धीरे लपेटते जाएंगे। तो यहाँ पर ये एक रोल बन करके तैयार हो जाएगा और ये बहुत ही आसानी से हो जाता है। बस हमें यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है, जब हम इसमें आलू की लेयर लगाएंगे ना, इस लेयर को हमें थोड़ा पतला ही रखना है। अगर लेयर मोटी होगी तो जब हम इसे फोल्ड करेंगे ना तो ये ढंग से फोल्ड नहीं हो पाएगा।
चलिए तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे तरीके से फोल्ड कर लिया है मैंने। अब इसके बाद जो इसकी साइडें हैं ना दोनों, इन साइडों को हम कट कर लेंगे। और इसके बाद आप इस नाश्ते को आधे आधे इंच पर कट कर लें। और अगर आप इसके लिए दांते वाले चाकू का यूज़ करते हैं तो ये बहुत ही आसानी से कट हो जाता है। अदरवाइज़ थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ सकती है। और ज़रूरी नहीं है कि आप इसको मेरे ही बताए तरीके से कट करें। आपको जैसी शेप पसंद हो, आप इसे उस तरीके से भी कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, मैंने सारे नाश्ते को कट करके इसी तरीके से तैयार कर लिया है। अब इसे हम थोड़ा सा राउंड कर लेंगे क्योंकि कट करने में जो इसकी शेप बिगड़ गई है ना, उसे हम सही कर लेंगे और दोनों हथेलियों की सहायता से प्रेस कर लेंगे। इस तरीके से हम प्रेस करेंगे तो जब हम इसे फ्राई करेंगे ना तो ये बहुत ही आसानी से फ्राई हो जाएगा। और अब हम इसी तरीके से सभी नाश्ते को बना करके तैयार कर लेंगे। ये तरीका बहुत ही ज़्यादा इजी है और बहुत ही आसानी से हो जाता है। तो मैं यहाँ पर इसे ऑयल में फ्राई करूँगी, लेकिन अगर आप एयर फ्राई करना चाहते हैं तो आप एयर फ्राई भी कर सकते हैं। और अब हम गैस पर कढ़ाई को रख देंगे और उसमें ऑयल डाल करके ऑयल को अच्छा गर्म कर लेंगे। जब ऑयल अच्छा गर्म हो जाए तो हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। उसके बाद हम सभी नाश्ते को ऑयल में डाल करके दोनों तरफ़ से अलट पलट करके गोल्डन फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा ये नाश्ता है ना, बिल्कुल परफेक्ट गोल्डन फ्राई हो चुका है और आपको मैं एक बार दिखा देती हूँ पास से ही देखिए कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है ना? तो ये नाश्ता हमारा बन करके तैयार हो चुका है। अब हम इसे अलग प्लेट में सर्व कर लेंगे और आप इसे अब अपनी मनपसंद चटनी, चाय या सॉस के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर दही और हरे धनिए की चटनी के साथ सर्व किया है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक बटन को ज़रूर प्रेस करें। Thank you.